नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope कि हमेशा की तरह आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं आपके लिए लेकर आ चुकी हूँ नए नए टिप्स एंड ट्रिक्स और कुछ ऐसे छोटे छोटे घरेलू जुगाड़ जिससे आपके बढ़ते हुए खर्चों पर लगेगा ब्रेक और जिन चीज़ों को आप बेकार समझते हैं उन्हें फेंक देते हैं, उन सारी चीज़ों का इस्तेमाल करके आप अपने घर के खर्चों में बचत कर सकते हैं और अपने मुश्किल कामों को बेहद आसान कर सकते हैं। यानी इस वीडियो में जानने को मिलेंगे बहुत सारी किचन में काम करने की ऐसे टिप्स और ट्रिक्स जिससे आपकी डेली खर्चों में होगी बचत और साथ ही साथ एक बहुत ज़रूरी जानकारी कि गैस सिलेंडर जल्दी से खाली ना हो, उसके लिए आपको कौन कौन से तरीके आजमाने चाहिए। तो वीडियो ज़रा भी पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर से करिएगा और दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले। यहाँ पर आप सबसे पहले गैस को ऑन कर लीजिए और एक तवे को रखिए। आधे गिलास के लगभग आप यहाँ पर इसमें पानी डाल दीजिए। यहाँ पर हमने जितने भी संतरे के छिलके लिए हैं उनके हमने छोटे छोटे पीसीस किए हैं। इन छिलकों को सब इसके अंदर डाल देना है। इसके बाद हमारा एक ऐसा सॉल्यूशन बनके तैयार होगा जिसे हम अक्सर बाहर मार्केट से महँगे दामों में ख़रीद कर लेके आते हैं, लेकिन वो सारे पैसे आपके आज बचने वाले हैं। यहाँ पर मैंने ऐड किया है कोई भी टेलकम पाउडर, तो मैंने यहाँ नाइसिल का पाउडर यूज़ किया है। इसकी फ्रेगरेंस बहुत अच्छी होती है। अब इसमें एक उबाल आने दीजिए बढ़िया सा। जब इसमें उबाल आता है तो ये सॉल्यूशन हल्का सा गाढ़ा हो जाता है। अब इसे अच्छे से पाँच से सात मिनट ठंडा होने दीजिए। जैसे ही ठंडा हो जाए उसके बाद आप इसे एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर लें और इसे अब हम डालेंगे एक स्प्रे वाली बोतल में और पूरे घर में आप इसे स्प्रे कर सकते हैं। और स्प्रे वाली बोतल ना हो तो किसी कॉटन वगैरह में डिप करके आप घर के किसी भी कोने में रख दीजिए। एक बहुत अच्छी फ्रेगरेंस भी देता है। साथ ही साथ जो छोटे छोटे कीड़े होते हैं, मच्छर वगैरह घर में आते हैं, उनसे भी ये आपके घर को प्रोटेक्ट करता है। तो इस सॉल्यूशन का यूज करके आप बहुत सारे पैसों की बचत कर सकते हैं। तो इस सॉल्यूशन का आप बाथरूम में भी यूज कर सकते हैं। तो इस ट्रिक का इस्तेमाल करके एक बार ज़रूर से देखिएगा। अगली ट्रिक आती है दूध को लेकर। दोस्तों, सर्दी हो या गर्मी, दही खाना तो हम सबको बहुत पसंद होता है, लेकिन गर्मियों के दिनों में तो बहुत ही आसानी से दही जम जाती है, लेकिन सर्दियाँ आते ही ये दही जमना भी बहुत कम हो जाता है। बहुत ही कम टाइम में बढ़िया दही जमा सकते हैं। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले तो दही के लिए जितना भी गुनगुना दूध चाहिए वो रख लेना है। उसके बाद जो फॉइल पेपर होता है हमारे घर में, जिसका इस्तेमाल रोटी या पराठा लपेटने के लिए करते हैं, हमें वो ले लेना है और इस तरह से लोटे को रैप कर देना है। चलिए मैं आपको बताती हूँ कि आप इसको जमाए कैसे, बिल्कुल वैसा ही दही जमेगा जैसा गर्मियों में जमता है। जिस बर्तन में हम आटा रखते हैं, हम सभी जानते हैं कि गेहूँ की जो तासीर होती है वो गर्म होती है। तो आपको ये काम रात में जब करना है, जब आप रात को सोने के लिए जाएंगे, तो आटे के अंदर सबसे पहले तो आप स्पेस बना लीजिए थोड़ा सा, ताकि आप उस बर्तन को वहाँ पे रख सके। फॉइल पेपर लपेटे हुए बर्तन को आपको ऐसे रख देना है। फिर ढक्कन ढक दीजिए और साइड से ना इस तरीके से आटे से बर्तन को कवर कर दीजिए, जिससे कि बर्तन को एक प्रॉपर तरीके से हीट मिलेगी और दही आपका बहुत अच्छा जमेगा, चाहे बाहर कितनी भी ज़्यादा ठंड क्यों ना पड़ रही हो। तो अगर आप भी दही खाने के शौकीन हैं और आपको सर्दियों में भी दही चाहिए तो आप इस ट्रिक का इस्तेमाल करके काफ़ी अच्छे से दही जमा सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं अगली ट्रिक की तरफ।
अक्सर ऐसा होता है कि जब हम कभी भी हम रोटियाँ बेलते हैं ना तो ये जो बेलन होता है रोटियाँ बेलते वक्त बहुत ज़्यादा रोटियों पर चिपकता है। अगर कोई नया नया रोटियाँ बनाना सीख रहा हो तो बिगनर, उसको तो बड़ी प्रॉब्लम होती है, क्योंकि एक तो रोटियाँ बनाना ठीक से आता नहीं और दूसरी तरफ़ ये बेलन बार बार रोटी पर चिपक जाता है। तो इसके लिए एक छोटी सी ट्रिक है जो आपके लिए बेहद काम आएगी, खास तौर से उनके लिए जो रोटियाँ बनाना सीख रहे हैं। तो आपको करना यह है कि गैस की फ्लेम को ऑन कर देना है। गैस की फ्लेम के ऊपर बेलन को थोड़ा सा अलट पलट कर सेक लीजिए, क्योंकि होता यह है कि आटे के अंदर नमी होती है और हमारा हल्का फुल्का बेलन भी जो नमी की चपेट में आ जाता है, क्योंकि हम इस पर रोटियाँ बेलते हैं तो इससे होता यह है कि हमारा जो बेलन है वो नमी पकड़ लेता है और जब भी कभी हम रोटी बेलते हैं तो वो रोटी पर चिपकने लगता है।
ये
तो आप इसे थोड़ा सा गर्म कर लीजिए रोटियाँ बेलने से पहले और इस तरीके से आप रोटी बेलेंगे तो फिर आपकी रोटियों पर यह बेलन कभी भी नहीं चिपकेगा और इस तरीके से आपकी रोटियाँ बिल्कुल गोल और खूबसूरत बनेंगी। अगली टिप है गैस को लेकर। दोस्तों, गैस हर घर में यूज होता है खाना बनाने के लिए, लेकिन ये इतनी ज़्यादा महँगी हो गई है तो हमें इसे बचाना चाहिए। अच्छा, गैस ख़त्म होने वाली है तो इसको पता लगाने के हमारे पास कई तरीके होते हैं, जैसे कि गैस की फ्लेम का चेंज होना। वैसे तो गैस का रंग नीले कलर का होता है जब इसे ऑन करते हैं, लेकिन जब ये ख़त्म होने वाली होती है तो इसका कलर चेंज हो जाता है। गैस ख़त्म होने से पहले लाल या पीले रंग की हो जाती है। लेकिन आज मैं मेडिसिन का एक ऐसा तरीका बताने वाली हूँ जिसके बाद कई लोग ना मेडिसिन जब एक्सपायर हो जाती है, ख़राब हो जाती है या फिर नहीं भी होती है तो ऐसे ही फेंक देते हैं, उसके रैपर को भी ऐसे ही फेंक देते हैं। तो आप फेंकने से पहले इसका यूज कर लीजिए और अगर फेंक देते हैं तो बिल्कुल भी मत फेंकिएगा। तो यहाँ पर मैं आपको ट्रिक बताने वाली हूँ। सबसे पहले तो आपको एक कटोरी में पानी ले लेना है, इसके अंदर डालनी है कोई भी एक्सपायर गोली और थोड़ा सा डालना है इसमें सर्फ। कोई भी कपड़े धोने वाला डिटर्जेंट का यूज कर सकते हैं। थोड़ा सा कोई भी विनेगर डाल देना है और अच्छे से मिला लेना है। और अब गैस के दोनों बर्नर ले लीजिए और ये पानी है जो हमने सॉल्यूशन बनाया है दोनों को के ऊपर इस तरह से डाल देना है और 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। और 10 मिनट के बाद आप ये बर्नर है जो अच्छे से साफ़ कर लीजिए। गैस में बर्नर का सबसे इम्पोर्टेंट रोल होता है क्योंकि इसी में से गैस की फ्लेम निकलती है और कई बार इसमें गंदगी जमा हो जाती है, इसमें ब्लॉकेज आ जाती है। कई बार चाय बनाते वक्त चाय निकल जाती है, इसके छेद बंद हो जाते हैं, दूध की वजह से भी इनके छेद बंद हो जाते हैं, जिसकी वजह से जो गैस की फ्लेम है छेदों से गैस नहीं निकल पाती है, तो उस साइड से धीरे धीरे करके निकलना शुरू हो जाती है। तो इससे भी आपके गैस की बहुत ज़्यादा बर्बादी होती है। तो इस चीज़ का भी ध्यान रखिएगा, कभी भी अगर आपको लगे कि गैस की जो फ्लेम है वो ठीक तरीके से नहीं निकल रही है, इसके बर्नर के छेद बंद हो गए हैं, तो कई बार हम सुई को यूज करते हैं, तो आपको सुई को यूज करने की ज़रूरत नहीं है, आप इस ट्रिक को फॉलो कीजिए, आपको सुई को यूज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और इसकी फ्लेम ठीक से निकलेगी। तो दोस्तों इस टिप को फॉलो कीजिए और इस तरह से आप अपनी गैस को बचा सकते हैं। अच्छा, इस मेडिसिन को यूज करने का एक दूसरा तरीका भी है।
कि जो हमारे गैस के बटन होते हैं तो कई बार आपने देखा होगा ये बहुत ज़्यादा टाइट हो जाते हैं, इनके अंदर गंदगी जमा हो जाती है, इस वजह से भी कई बार ये टाइट हो जाते हैं। तो सबसे पहले तो आप एक काम करिएगा, गैस के चूल्हे के ये जो बटन होते हैं इन्हें देखिएगा, इनके अंदर खाने पीने की चीज़, आटा वगैरह बहुत सारी गंदगी होती है। तो इसको सबसे पहले हम इस रैपर से साफ़ कर लेंगे और अच्छे से साफ़ हो जाता है इस रैपर से। तो ये रैपर फेंकने से पहले आप ये काम ज़रूर करें। इसे हम यूज में ले लेंगे इस तरह से, बहुत ही आसानी से जो इसकी गंदगी है निकल जाती है। और कई बार ये जो बटन होते हैं गैस के टाइट होने की वजह से टूट भी जाते हैं। और अब इसमें हम सरसों का तेल डाल देंगे। तो इस तरह से सरसों का तेल डाल देंगे, इससे जो ये बटन है लूज भी हो जाएंगे और बटन भी नहीं टूटेंगे। इस तरह आप अपने पैसों की बचत कर सकते हैं। तो ये टिप ज़रूर फॉलो कीजिए और ये बटन बहुत अच्छे से काम करेगा। तो आप इसे इस तरह से यूज करके देखिएगा। इनमें से कौन सा टिप्स आपको सबसे अच्छा लगा कमेंट में ज़रूर से बताइएगा।